हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C by first study पर। आज की इस क्लास में Libreoffice Impress का पार्ट नंबर सेकेंड होगा। कल जो हमने आपको क्लास दी थी उसमें Libreoffice Impress का पार्ट नंबर वन था। तो जिन बच्चों ने कल की क्लास नहीं देखी है आप ज़रूर देखें और उसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास की। और आज के हमारा जो टॉपिक है, आज आप क्या पढ़ेंगे उसको एक बार समझ लेते हैं। तो आज आप सभी पढ़ने वाले हैं मैनिपुलेटिंग स्लाइड्स, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनिपुलेटिंग स्लाइड्स के बारे में आप लोग आज पढ़ेंगे और इसमें कौन-कौन से टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप पढ़ेंगे इंसर्टिंग टेबल, आप टेबल कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में एडिंग क्लिप आर्ट पिक्चर्स, आप क्लिप आर्ट पिक्चर्स कैसे ऐड कर सकते हैं। इंसर्टिंग अदर ऑब्जेक्ट्स, कोई अन्य ऑब्जेक्ट अगर आपको इंसर्ट करने हैं जैसे कि रेक्टेंगल हो गया, ओवल हो गया, इस प्रकार के बहुत सारे हैं, तो ये कैसे आप इंसर्ट कर सकते हैं। Resizing and scaling an object, और किसी ऑब्जेक्ट को कैसे आप रिसाइज कर सकते हैं। Creating and using master slide, कैसे आप मास्टर स्लाइड बना सकते हैं और यूज कर सकते हैं, इसका यूज क्या होता है। तो पूरा आज हम मैनिपुलेटिंग स्लाइड्स पढ़ेंगे। और जो कल हमने आपको क्लास दी थी उसमें हमने आपको पढ़ाया था क्रिएशन ऑफ प्रेजेंटेशन, मीन्स कैसे आप एक प्रेजेंटेशन बनाते हैं यूजिंग टेम्पलेट, यानी कि टेम्पलेट का यूज करके कैसे आप एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन बनाते हैं। Inserting and editing text on slides, आप स्लाइड में किसी टेक्स्ट को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और कैसे उसे एडिट कर सकते हैं। उसके बाद में पढ़ाया था inserting and deleting slides in a presentation, आप एक प्रेजेंटेशन में कैसे स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं और कैसे अगर आप चाहते हैं कोई स्लाइड डिलीट करना तो कर सकते हैं। उसके बाद में सेविंग ऑफ प्रेजेंटेशन, कैसे प्रेजेंटेशन को हम सेव करते हैं। तो अगर आपने कल की क्लास नहीं देखी है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो भाई सभी साथी क्लास को शेयर करें, आज की क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और इससे पहले आपको बता दें, अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.triple C by first dot com पर विजिट करें। यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर और उनके PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहाँ से आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जैसे कि आप आ चुके हैं Libreoffice Impress में और अभी हमारे सामने बिल्कुल एक यहाँ पर स्लाइड है जिसमें हमने कुछ भी नहीं लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब आप इस पेज पर आते हैं, जब आपके सामने इस प्रकार से विंडो ओपन होता है Libreoffice Impress का, तो यहाँ पर आपको कई सारे लेआउट मिलते हैं, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर राइट साइड में कई सारे लेआउट हैं।
तो इसमें से आप कोई भी लेआउट रख सकते हैं जो भी आपको आवश्यकता है आपको, ठीक है, जो भी लेआउट आप रखना चाहते हैं। इसमें बहुत सारे लेआउट हैं, जैसे अभी हमारे पास है यहाँ पर टाइटल स्लाइड, यानी कि इसमें स्लाइड का टाइटल रहेगा। अगला देखेंगे तो यहाँ पर टाइटल एंड कंटेंट, उसके बाद में देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है, ठीक है, टाइटल एंड टू कंटेंट, मतलब एक टाइटल रहेगा और दो आपके कंटेंट रह सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर टाइटल ओनली रहेगा, केवल आपको टाइटल ही मिलता है। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी स्लाइड में केवल क्लिक टू ऐड टाइटल का ऑप्शन है, नीचे आपको कुछ नहीं मिला, ठीक है। तो ये अलग-अलग हैं, जो भी लेआउट आप रखना चाहते हैं उन्हें यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है। अगर आप ये नहीं रखना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ ब्लैंक स्लाइड पर आ जाएंगे और यहाँ पर बिल्कुल ब्लैंक कर देंगे और अब इसे आप अपने हिसाब से, अपने तरीके से इसे बना सकते हैं, सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी क्या करते हैं, मान लिया कि सबसे पहले हमें आ, अपने चैनल का नाम इंसर्ट करना है, या फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर टाइप करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ पर लिखने के लिए, क्योंकि हमने यहाँ पर कोई टाइटल या कुछ लेआउट तो डाला नहीं है, तो हमें यहाँ पर लिखना है और लिखने के लिए हमें टेक्स्ट बॉक्स को लाना होता है। तो टेक्स्ट बॉक्स को लाने के लिए या तो हम यहाँ पर आ जाएंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपको टेक्स्ट बॉक्स नज़र आ रहा है, या फिर हम F2 का इस्तेमाल कर सकते हैं। F2 प्रेस करेंगे तो टेक्स्ट बॉक्स आ जाएगा और आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके अलावा अब यहाँ पर हमने क्लिक किया और यहाँ पर लिखना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा है कोर्स ऑन कंप्यूटर, सॉरी इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं, ठीक है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। तो हमने यहाँ पे लिखा है कोर्स ऑन कंप्यूटर और आगे हमें लिखना है कॉन्सेप्ट। अब ये हमने लिख लिया है, अभी इसका जो साइज है वो हमें इंक्रीज करना है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे राइट हैंड साइड में आपको मिलता है एक साइड बार और इस साइड बार में ही आपको मिलता है साइज। तो यहाँ से, जैसा कि हमने कल आपको पढ़ाया था, यहाँ से साइज आप बढ़ा सकते हैं, जो भी आपको साइज रखना है वो आप साइज यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर साइज रख लिया है, थोड़ा सा इसका साइज इंक्रीज कर देते हैं और, और अब थोड़ा सा साइज यहाँ पे कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर साइज को और थोड़ा सा कम कर देते हैं, इसको बोल्ड कर देते हैं, तो ये हमारा हो गया। और बाकी इसको हम यहाँ से आ, सेंटर पर कर देते हैं, तो ये सेंटर पर हो चुका है। अब देखिए आपके सामने यहाँ पर ये टेक्स्ट आ चुका है। तो इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं अगर आप यहाँ पर और कोई लेआउट यूज़ नहीं करते हैं। अब मान लिया कि हमें यहाँ पर क्या करना है, चलिए हम आपको एक बार फिर से सिलेबस पर लेकर चलते हैं। और यहाँ पर सबसे पहला है मैनुपुलेटिंग स्लाइड में इंसर्टिंग टेबल, यानी कि आप एक टेबल को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं आप अपने Impress प्रोग्राम में। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हमें यहाँ एक टेबल इंसर्ट करना होगा। तो हम टेबल को इंसर्ट करने के लिए यहाँ इंसर्ट पर आएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे एक टेबल का ऑप्शन, ये टेबल की कमांड आपको नज़र आती है।
तो अब इस चीज़ को भी समझना पड़ेगा और ध्यान रखना होगा कि जो टेबल इंसर्ट करना है हमें, वो इंसर्ट मेनू में आकर के इंसर्ट करना होता है, यानी कि इसके लिए हम इंसर्ट मेनू का इस्तेमाल करते हैं। अब इंसर्ट मेनू में आकर के टेबल पर आपको क्लिक करना है। जब आप टेबल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है नंबर ऑफ कॉलम, यानी कि आप कितने कॉलम रखेंगे टेबल में और नंबर ऑफ रोज, कितने आप रोज रखेंगे, ठीक है। तो माना कि हमें कॉलम फाइव ही चाहिए, चलो ठीक है। उसके बाद में हमें जो रो चाहिए वो यहाँ पर थ्री चाहिए। इसके बाद में हम ओके कर देंगे और जैसे ही ओके कर देंगे तो आपके जो स्लाइड है उसमें टेबल आ चुकी है और जितने भी कॉलम आपने रखे थे उतने कॉलम आ चुके हैं, जितने भी रो आपने रखे थे उतने रो आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन हमारे पास रो आ चुके हैं और एक दो तीन चार पाँच हमारे पास कॉलम आ चुके हैं। इसके बाद आप देखेंगे राइट हैंड साइड में, तो आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, जो आपकी साइड बार है यहाँ पर कुछ टेबल डिजाइन भी आ चुकी है। तो अब ये अलग-अलग डिज़ाइन है टेबल की, आप कौन सी डिज़ाइन रखना चाहते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो डिज़ाइन आपकी थोड़ा सा चेंज हो जाएगी। तो ये अलग-अलग डिज़ाइन है, आप देख सकते हैं। जैसे हम वहाँ पे चेंज कर रहे हैं तो आपकी डिज़ाइन भी चेंज हो रही है। तो जो भी डिज़ाइन आपको अच्छी लगती है उसे आप यहाँ से रख सकते हैं, ठीक है। जो भी यहाँ से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि हमने आ, इसको ले लिया है। उसके अलावा आप देखेंगे जैसे ही हमने टेबल को सेलेक्ट किया हुआ है तो नीचे भी आपको यहाँ पर एक टूल बार नज़र आती है और इस टूल बार में आप बॉर्डर, ठीक है, उसके बाद में यहाँ से बॉर्डर का कलर, यहाँ पे कलर, ये सारी चीज़ें भी ले सकते हैं। मर्ज करना है किसी सेल को, है ना, उसको स्प्लिट करना है, ऊपर नीचे करना है, वर्टिकल, सेंटर, ये सब कर सकते हैं। यहाँ से डिलीट करना है या फिर और कोई हमें इंसर्ट करना है तो वो सारे कार्य भी हम यहाँ से कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर टेबल प्रॉपर्टी का भी एक ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करके हम टेबल की प्रॉपर्टी को भी सेट कर सकते हैं। तो ये रही आपकी टेबल की प्रॉपर्टी, ठीक है। तो इस प्रकार से इसमें हमें कौन सा साइज रखना होगा टेबल के अंदर, हमारा जो फॉन्ट का आ, नेम होगा वो क्या होगा, बोल्ड होगा, इटैलिक होगा, और फॉन्ट का नेम क्या होगा, ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी सेट कर सकते हैं अपने टेबल की प्रॉपर्टी में, ताकि जब भी यहाँ पर कुछ टाइप करेंगे तो वो उसी फॉर्मेट में आपका टाइप होगा, ठीक है। अगर मान लिया यहाँ पर जैसे कि हम टेबल पे हैं और ये वाला हमें आ, अब नहीं चाहिए, इसको हमें हटाना है, तो यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर देखिए डिलीट रो का एक ऑप्शन आपको नज़र आता है। आप देखेंगे यहाँ पे डिलीट रो का ऑप्शन आता है, यहाँ से रो को डिलीट कर सकते हैं, यहाँ से कॉलम को। अब मान लिया कि हमें ये वाला कॉलम डिलीट करना है जो बिल्कुल लास्ट में है राइट हैंड साइड पे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ डिलीट कॉलम पे क्लिक कर देंगे और वो कॉलम हमारा डिलीट हो जाएगा। आपने देखा ये कॉलम हमारा अब डिलीट हो चुका है, ओके। इसी प्रकार से अगर हमें रो नहीं चाहिए या कि हमें ये रो नहीं चाहिए तो हम यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि उस रो पे आपको किसी भी सेल में क्लिक करना होगा और फिर नीचे आपको रो डिलीट रो वाले बटन पे क्लिक करना होगा और इससे आपका जो रो है वो डिलीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम इसको डाल सकते हैं, ठीक है।
अब इसके अलावा मान लिया कि यहाँ पर देखेंगे और भी बहुत सारे ऑप्शन है, insert row above, insert row below. अगर हमें रो इंसर्ट करना है एबव यानी कि ऊपर, तो हम रो को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या ऑप्शन है आप एक बार देख सकते हैं। अगर बाई चांस आपको ये डालनी पड़ी तो यहाँ से इंसर्ट रो एबव, अब जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक किया है हमने और हम चाहते हैं इसके नीचे हमें एक और रो मिल जाए, तो हम यहाँ से इंसर्ट रो बिलो करेंगे और एक रो और हमारी इंसर्ट हो जाएगी, है ना। ऐसे अगर हम कॉलम इंसर्ट करना चाहते हैं, कॉलम बिफोर हो जाएगा और कॉलम यहाँ पर आपका आफ्टर हो जाएगा, तो कॉलम भी डाल सकते हैं। और ये बिफोर, आफ्टर और एबव और ये बिलो कहाँ से होगा, जहाँ पे आपका कर्सर होगा। जैसे अभी देखो हमारा कर्सर यहाँ पे है, है ना, और इसके बाद में एक और हमें कॉलम चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं कॉलम आफ्टर, तो इसके बाद में एक और कॉलम हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं अपनी टेबल को। और अगर आप चाहते हैं इसको डिलीट करना, ठीक है, पूरा टेबल आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में आप चाहें तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरा ये डिलीट हो जाएगा। आप देख सकते हैं पूरा ऑलरेडी डिलीट हो चुका है, जो भी आपने सेलेक्ट किया था, क्योंकि सभी इसमें कॉलम आपके सेलेक्ट हो गए थे इसलिए आपने डिलीट कॉलम पे क्लिक किया और सभी डिलीट हो गए। या फिर आप डिलीट बटन भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, उससे भी डिलीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से तो आप टेबल को डाल सकते हैं और हमने कैसे उसको कॉलम इंसर्ट करने हैं, कैसे रो इंसर्ट करने हैं, कैसे डिलीट करने हैं, ये भी हमने आपको बता दिया है, ठीक है। इसके बाद में एडिंग क्लिप आर्ट पिक्चर्स, आप क्लिप आर्ट पिक्चर्स को कैसे ऐड कर सकते हैं, तो इसके लिए फिर से हमें Impress पे आना होगा और यहाँ पर इंसर्ट पे जाना है हमें। इंसर्ट पे जाने के बाद में हमें मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया में हम जाएंगे तो अब यहाँ पे हमें गैलरी का एक ऑप्शन मिलेगा, हमें इस गैलरी पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं उसके बाद में आपको राइट हैंड साइड पे बहुत सारे यहाँ पर गैलरी मिलेंगी, जिसमें आप देखेंगे एरोज हैं, यहाँ पर और भी बहुत सारे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप बुलेट्स चाहते हैं तो बुलेट्स मिलेंगे, कंप्यूटर्स मिलेंगे, डायग्राम मिलेंगे, है ना, इन्वायरमेंट मिलेंगे, फाइनेंस के बहुत सारे आइकन हैं। तो ये चीज़ें भी आप ऐड कर सकते हैं अपने स्लाइड में। जैसे कि मान लिया कि मुझे ये होम अच्छा लगता है, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया ऐसे करके और इसको ड्रैग कर दिया। जब ड्रैग करेंगे तो हमारी स्लाइड में आ जाएगा, ठीक है। और इसको हम जहाँ पर चाहते हैं वहाँ पर ऐसे रख सकते हैं और इसको हम रिसाइज भी कर सकते हैं, है ना। तो रिसाइज मतलब यहाँ पर इसका साइज को हम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। इसको हमने यहाँ पे डाल दिया है, ऑलरेडी पड़ चुका है। और अब आपने देखा बहुत ही इजीली आप इसको डाल सकते हैं। इसको आप जहाँ पे चाहें वहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। तो ये यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पर इसकी ट्रांसपेरेंसी भी आपको दी गई है, आप चाहो तो इसकी ट्रांसपेरेंसी भी सेट कर सकते हो। जैसे कि जब आप यहाँ पर थोड़ा सा जूम करते हैं और अभी आप देख रहे हैं, इसको हम पास में कर लेते हैं यहाँ पे। अभी आप देखेंगे तो इसका ट्रांसपेरेंसी ज़ीरो था, तो हम फिर से ज़ीरो कर देते हैं। अभी आपको बिल्कुल पूरा अच्छे से दिख रहा है, है ना, हंड्रेड परसेंट आपको नज़र आ रहा है। बट आप चाहते हैं इसको ट्रांसपेरेंसी थोड़ा और हम बढ़ा दें, तो हम यहाँ से इसका नंबर डालेंगे, जैसे हमें तीस परसेंट ही देखना है तो आपको ये नज़र आएगा, ठीक है। इसके बाद में अगर हम चाहते हैं फिफ्टी परसेंट करना तो फिफ्टी परसेंट आपको ये दिखेगा, ठीक है। इसके बाद में और भी अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, जैसे मैंने नब्बे कर दिया तो बहुत ही हल्का आपको नज़र आ रहा होगा, और सौ परसेंट करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं दिखने वाला है, ठीक है। तो यहाँ से आप ट्रांसपेरेंसी को भी सेट कर सकते हैं, ओके। चलिए हम यहाँ पे बिल्कुल जीरो कर देते हैं। यहाँ पर कलर मोड है, जो भी आपने क्लिप आर्ट ऐड किया है वो कैसा दिखे। आ, कई बार होता है कि हमें वो कलर में नहीं देखना है तो ग्रे स्केल में भी हम उसे देख सकते हैं। ग्रे स्केल में आपको ये दिखेगा। ब्लैक एंड वाइट आप करेंगे तो ब्लैक एंड वाइट आपको बिल्कुल फिर नजर आएगा, ठीक है। वाटर मार्क करेंगे तो बिल्कुल आपको वाटर मार्क तरह नज़र आएगा। तो इस प्रकार से भी आप इसको सेट कर सकते हैं। अभी हमें डिफ़ॉल्ट कर देना है। ब्राइटनेस अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से ब्राइटनेस को भी और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। ब्राइटनेस आपका इंक्रीज हो रहा है, और अगर नहीं बढ़ाना है तो आप यहाँ पे जीरो कर देंगे। इसके बाद में अगर आप कंट्रास्ट बढ़ाना चाहते हैं तो भी यहाँ से बढ़ा सकते हैं। कंट्रास्ट मान लिया कि हमें दस कर देना है तो हमने इसको यहाँ पे दस कर देते हैं, तो ये कंट्रास्ट हमारा इंक्रीज होगा, ठीक है। और बाकी अगर नहीं चाहिए तो आप इसको डिफ़ॉल्ट रहने देंगे, सारा सेटिंग आपका डिफ़ॉल्ट ही बिल्कुल सही होता है, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट ही आपका काम चल जाएगा, ठीक है। चलिए, चलो मैंने यहाँ पर इसको सेट कर दिया है। इसके बाद देखते हैं और सिलेबस में क्या है। तो यहाँ पर देखिए एडिंग क्लिप आर्ट पिक्चर्स, आप यहाँ से क्लिप आर्ट पिक्चर्स को ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको और चाहिए भी तो आप फिर से इंसर्ट पे जाएंगे। इंसर्ट पे जाने के बाद में हमें मीडिया पे जाना है, गैलरी पे जाएंगे और यहाँ से और भी हम ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ से और भी, जैसे कि मुझे यहाँ से ये सन चाहिए तो मैंने इसको उठाया और यहाँ पे ले लिया। अब इसके बाद में इसको छोटा कर दिया, है ना। छोटा करने के बाद थोड़ा इसको साइज बड़ा करते हैं और इसको छोटा कर दिया और यहाँ कहीं पे हमने इसको सेट कर दिया है ऐसे करके, ठीक है। तो ये मैंने इसको यहाँ पे सेट कर दिया है। तो इस प्रकार से मैंने ये ले लिया। और, और चाहें तो आप यहाँ पे देखिए साउंड, उसके बाद में स्कूल, है ना, इसके बाद में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप डाल सकते हैं अपने प्रेजेंटेशन प्रोग्राम में। जो भी आपको यहाँ से डालना है उसको बाकायदा आप वहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इंसर्ट कर सकते हैं। और इसका साइज आप एक बार समझ लो कैसे कम करना है। तो यहाँ पर इस कॉर्नर पर आपको आना है, देखिए यहाँ पर इस कॉर्नर पर आपको आना है, इसको पकड़ना है, ऐसे करके यहाँ पे माउस लेकर आएंगे तो ये डबल एरो दिखेगा आपको दोनों तरफ, और इसको ऐसे करके नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे, खींचेंगे, बस ये साइज आपका ऑटोमेटिक कम होता जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से साइज को कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप एक साइड से खींचेंगे तो ध्यान रखना है फिर इसका जो रेशियो है वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए आपको एक साइड से नहीं खींचना है, इस कोने से आपको खींचना है, ठीक है, तभी आपका साइज सही रहेगा।
या फिर क्या कर सकते हैं, आप शिफ्ट यूज कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ में अगर आप इसको खींचते हैं तो साइज इसका ख़राब नहीं होगा। जैसे कि हमें छोटा करना है तो हमने शिफ्ट दबा लिया, उसके बाद छोटा करते हैं तो ये पूरा अपने जो इसका एक सही रेशो है, सही अनुपात है, उसी में छोटा हो गया और उसी में ये अपने आप बड़ा हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, शिफ्ट यूज कर सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारी पिक्चर है उसका जो अनुपात है, जो उसका रेशियो है, वो ख़राब नहीं होगा, इसको ध्यान रखना। या फिर आप इस कॉर्नर से करेंगे तो भी ख़राब नहीं होगा। चलिए इसके बाद आपको बताना है इंसर्टिंग अदर ऑब्जेक्ट, अन्य ऑब्जेक्ट आप कैसे इंसर्ट कर सकते हैं अपनी एक प्रेजेंटेशन स्लाइड में। तो अभी हम एक और ऑब्जेक्ट ऐड करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक इंसर्ट करेंगे और जब हम जाएंगे इंसर्ट, उसके बाद में ऑब्जेक्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। इसके बाद में आप देखेंगे नीचे एक ऑप्शन है शेप का, तो हमें शेप पे जाना है और यहाँ से हम और भी बहुत सारे शेप हैं, जैसे कि लाइन, आ, ये बेसिक में आ जाए तो यहाँ पर बेसिक में बहुत सारे मिलेंगे आपको, rectangle, rounded rectangle, square, square rounded, circle, ellipse, है ना, ये बहुत सारे हैं। तो अभी हमें क्या करना है, हमें अभी स्क्वायर राउंडेड चाहिए, इसको हमने ले लिया है। अब यहाँ पर हम इसको कहीं पर इंसर्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पर हम ये एक रेक्टेंगल राउंड हम बना लेते हैं, ठीक है। ये बना लिया हमने, इसको थोड़ा सा हमें आगे करना है तो हमने इसको ऐसे करके खींच लिया है। इसको कम ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हैं, जो भी आपको करना है, और इसके ऊपर हमने रखना है, ठीक है। देखिए हम चाहते हैं कि ये जो है इसके ऊपर आ जाए और ये कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट हमें दिखे, उसके बैकग्राउंड में ये पड़ जाए। तो ध्यान से समझना इसको कैसे करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं, इसका कलर हम सेट कर लेते हैं। इसका कलर मुझे जो चाहिए वो लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमें आना पड़ेगा और देखिए इसका जो कलर है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अभी यहाँ पर देखेंगे कलर में ये कलर हमें दिख रहा है। अभी चाहते हैं हम दूसरा कलर यूज़ करना तो हम यहाँ से वो कलर भी ले सकते हैं। तो हमने इसका कलर ले लिया है और यहाँ पर अब हमें इसका ट्रांसपेरेंसी भी सेट करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे अभी नन है, आप सॉलिड कर सकते हैं, ठीक है, या जो भी है वो ट्रांसपेरेंसी आप यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ से फ़िलहाल हमें ये नन कर देना है, ठीक है। उसके बाद में शैडो आप ले सकते हैं। तो शैडो पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखो लाइन, ये बहुत सारी अलग अलग लाइन आ रही हैं, इसकी विड्थ कितनी होनी चाहिए। तो जैसे कि अभी आप इसकी आउटलाइन देख रहे होंगे, आप ध्यान दीजिएगा जो हमने एक बनाया, और इसमें आप आपको आउटलाइन भी नज़र आ रही है, बहुत ही बोल्ड हो चुकी है। अगर आप कलर चाहते हैं यहाँ से आउटलाइन का चेंज करना तो वो कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यहाँ से आउटलाइन भी सेट कर सकते हैं, जो भी रखना है। तो यहाँ से इसको भी हम कम कर देते हैं। चलो मैंने इसको ले लिया है, तो आउटलाइन हमें यहाँ से कम कर दी है, ठीक है। अब यहाँ पर लाइन है तो ये लाइनें आप बहुत सारी हैं, अलग-अलग देख सकते हैं कौन सी लाइन आपको ठीक लगती है वो यहाँ से आप ले सकते हैं।
इसके अलावा अब हमें क्या करना है, अब हम ये चाहते हैं कि जो कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट हमें लिखा है इसके ऊपर ही आ जाए ऐसे करके और हमारा कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट हमें दिखता रहे। तो हमने इसके ऊपर इसको सेट कर दिया है। अब आप देखिए यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हमें मिलते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो देखिए यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है वो ब्रिंग टू फ्रंट है। इसके लिए कंट्रोल शिफ्ट और प्लस यूज कर सकते हैं, इसकी शॉर्टकट की होती है। ब्रिंग फॉरवर्ड कंट्रोल प्लस होती है, सेंड बैकवर्ड और यहाँ पर है सेंड टू बैक। तो हमें सेंड टू बैक करना है, इसलिए कंट्रोल शिफ्ट माइनस कर सकते हैं। आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करा हमने तो सेंड टू बैक हो गया, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट था वो अब बैक चला गया है और हमारा जो टेक्स्ट था वो ऊपर आ चुका है। ठीक है, तो इसलिए हमने ऑब्जेक्ट को कर दिया है बैक और अब हमारा टेक्स्ट हमें साफ-साफ नज़र आ रहा है। अब हम अपने टेक्स्ट का जो कलर है वो चेंज करना पड़ेगा हमें, क्योंकि उसका कलर है ब्लैक और इसको हम कर देते हैं वाइट। ठीक है, तो जो हमारा टेक्स्ट है इसका कलर वाइट करने के लिए हमें इसको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आकर के कलर हमारा वाइट करना होगा। चलिए कलर भी हमने कर दिया है। आप इस ऑब्जेक्ट को चाहो तो माउस से भी, ठीक है, सॉरी, आप अपना जो आपके कीबोर्ड में एरो की होती हैं उन एरो की से भी अप डाउन कर सकते हो, लेफ्ट राइट कर सकते हो। ठीक है, तो अपनी एरो की है उससे अच्छे से इसको सेट कर सकते हो कहाँ पे इसको रखना है। तो ये हमारा बिल्कुल सही से सेट हो चुका है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। ठीक है, और यहाँ पर ये आपको सही से नज़र भी आ रहा है। तो इस प्रकार से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, सब ऐसे ही इंसर्ट होंगे। जो भी आपको इंसर्ट करना है उसे आप बहुत ही आसानी से इंसर्ट कर सकते हैं। सारे आपको इस, जैसे कोई कॉल आउट है, अब यहाँ से कोई कॉल आउट अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। रेक्टेंगल कॉल आउट है, अलग अलग हैं। जैसे कि हमें यहाँ पर राउंडेड कॉल आउट लेना है तो हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर ड्रैग करते हैं, इसको खींचते हैं। देखिए यहाँ पे एक कॉल आउट नज़र आ रहा है, बन रहा है और अब इस प्रकार से बन चुका है। इसका कलर वगैरह भी वैसे ही जैसे अभी हमने बताया था वैसे ही आप यहाँ से सेट कर सकते हैं जो भी कलर आपको यूज करना है। तो कलर हमने ले लिया है, ट्रांसपेरेंसी हमें यहाँ से जो भी रखना है वो कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे दूसरा कलर भी हम ले सकते हैं, हालांकि इसको हमें नन रखना है तो हम इसको नन कर देते हैं ताकि थोड़ा सा बोल्ड और सॉलिड दिखे। इसके बाद में यहाँ पर इसकी आउटलाइन का कलर अगर आप चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं जो भी आपको रखना है। ठीक है, उसके अलावा नहीं तो आप बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसकी पोजीशन एंड साइज है, तो अभी आप इसकी पोजीशन को भी यहाँ से भी सेट, आप चाहो तो देखो ऐसे करके माउस से भी इसको ड्रैग करके जहाँ पे रखेंगे वहाँ पे छूट जाएगा और वहीं पर ये सेट हो जाएगा। बट इस चीज़ को आप यहाँ से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप ऐसे करेंगे तो देखो पोजीशन इसकी कम ज़्यादा होगी, आगे पीछे होगा, है ना। तो ये पोजीशन को आगे पीछे कर सकते हैं, यहाँ से ऊपर नीचे कर सकते हैं, आप नीचे डाउन करेंगे और ऊपर डाउन करेंगे, तो ऐसे करके भी यहाँ से सेट कर सकते हैं।
ऐसे ही इसकी विड्थ कितनी होना चाहिए, 1.70 है और हाइट कितना है, तो वो चीज़ भी आप यहाँ से आ, सेट कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं और यहाँ से कम कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं रोटेशन तो आप यहाँ से रोटेशन भी कर सकते हैं, उसके बाद में फ्लिप भी कर सकते हैं। तो रोटेशन आप यहाँ से कर सकते हैं, इसका देखो यहाँ पे बहुत सारे हैं, 45 डिग्री रोटेशन कर दिया तो ये रोटेट हो गया है। ऐसे ही आपको जितना भी रोटेट करना है वो आप यहाँ से रोटेट कर सकते हैं। 180 कर दिया तो बिल्कुल ऊपर चला गया, ऐसे 225 कर दिया तो इधर चला गया। तो यहाँ से आप जो भी आपको रोटेट करना है जैसे भी वो आप अपने हिसाब से रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ से फ्लिप कर देंगे तो देखो यहाँ पे फ्लिप कर दिया, अपोजिट चला गया और फिर से आ गया, है ना, इस प्रकार से ये फ्लिप हो जाएगा। तो अब इसमें क्या करना है, मान लिया कि मुझे इसमें कुछ लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे। अभी देखो इसका साइज ख़राब हो रहा है, मैंने इसे खींच दिया ना तो साइज इसका ख़राब हो गया है। तो ऐसे करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर बड़ा करना चाहते हैं इसको तो आप शिफ्ट का यूज कर सकते हैं, शिफ्ट दबा लीजिए फिर आप इसको खींच दीजिए, कोई दिक्कत खास नहीं आने वाली है, ठीक है। तो इसके अलावा अब क्या करना है, मान लिया कि मुझे यहाँ पे कुछ लिखना है तो लिखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस पर आप या तो यहाँ पर देखो जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको राइट क्लिक करने पर शायद एक ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट टेक्स्ट का, ठीक है। यहाँ पे नहीं है, चलिए ठीक है, मैं क्या करता हूँ यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ और जब टेक्स्ट बॉक्स हमने लिया तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा होम, ठीक है, और यहाँ पे जैसे हमने लिखा उसके बाद इसका साइज थोड़ा बढ़ा देते हैं, इसको बोल्ड कर देते हैं और इसको बोल्ड करने पर इसको जहाँ पर चाहें वहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर इसको सेट कर दिया है। इसका जो कलर है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ से आप अपने टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको रखना है रख सकते हैं। और जो आपका ये बनाया आपने कॉल आउट, इसका कलर भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जो भी आपको रखना है। तो चलिए हमने इसका कलर भी चेंज कर दिया है। तो इस प्रकार से हमने एक स्लाइड को अच्छे से बना लिया है। जो भी हमें बनाना है वो अपना डिज़ाइन कर सकते हैं। अभी हमने इस स्लाइड में कोई भी बैकग्राउंड नहीं डाला है, कोई भी डिज़ाइन पीछे नहीं है, ठीक है। तो अभी वो भी हम बताएंगे कि कैसे आप इसमें बैकग्राउंड डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड लिखा गया है और यहाँ से आप जो भी कलर लेना चाहते हैं, जैसे पैटर्न मुझे कोई लेना है तो हम पैटर्न पे क्लिक करते हैं और अब यहाँ पर बहुत सारे पैटर्न हमें नज़र आ रहे हैं, जो भी हमें रखना है वो हम रख सकते हैं। या फिर यहाँ से हम क्या करते हैं, कोई कलर ही उठा लेते हैं। तो कलर पे जाते हैं और पीछे आपके सामने एक पीछे कलर आ चुका है, चलो ठीक है। तो इस प्रकार से जो भी कलर आप यहाँ से रखना चाहते हैं वो कलर रख सकते हैं। तो हमने एक कलर यहाँ पे यूज कर लिया है, ओके। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, मुझे एक और स्लाइड बनानी है। तो हमने कल आपको बताया था अगर न्यू स्लाइड इंसर्ट करनी है तो कंट्रोल एम प्रेस कर सकते हैं या फिर स्लाइड पे आएंगे और यहाँ से न्यू स्लाइड पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। या फिर यहाँ से भी आपको न्यू स्लाइड मिल जाएगी, आप यहाँ पे आएंगे तो न्यू स्लाइड का ऑप्शन है और यहाँ से भी आप एक न्यू स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, एक न्यू स्लाइड हमारी इंसर्ट हो जाएगी। अब देखिए एक ब्लैंक स्लाइड हमारी इंसर्ट हो चुकी है। और एक चीज़ आपको याद रखनी है हमेशा, जो पहली स्लाइड स्लाइड का लेआउट होता है उसी लेआउट के अनुसार अगली स्लाइड हमारी इंसर्ट होती है। जो भी पहली स्लाइड का लेआउट होगा उसी स्लाइड के अनुसार क्या होगा, अगली स्लाइड इंसर्ट होगी। पहली स्लाइड हमारी बिल्कुल ब्लैंक थी, कोई लेआउट नहीं लिया था, तो देखिए अगली स्लाइड भी हमने जब इंसर्ट की तो बिल्कुल ब्लैंक ही मिली। जब स्लाइड को डुप्लीकेट करते हैं तो वो पहली स्लाइड की जो डिज़ाइन होती है ना उसी के अनुसार डुप्लीकेट होती है, इसको भी ध्यान रखना है। डुप्लीकेट करेंगे तो पहली स्लाइड के डिज़ाइन के अनुसार डुप्लीकेट होती है, उसमें डिज़ाइन लेआउट सब कुछ डुप्लीकेट हो जाता है। लेकिन जब आप कंट्रोल एम करके न्यू स्लाइड लेते हैं तो उसका लेआउट पहले वाला ही रहता है, जो पहली स्लाइड का लेआउट होता है। ओके, दोनों बातों को आपको अच्छे से समझ रखना है, ध्यान से रखना है। चलिए अब हमने अगली स्लाइड को इंसर्ट कर लिया है। यहाँ पर क्या कर देते हैं, यहाँ पर हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो डिलीट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, स्लाइड पे आना होगा और यहाँ से हम सॉरी हाँ स्लाइड पे आकर के हमें डिलीट स्लाइड करना होगा। डिलीट हो गया। अब हम इसको डुप्लीकेट ही करना चाहते हैं, तो डुप्लीकेट करना चाहते हैं, इसके लिए आप यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है, और नीचे डुप्लीकेट, सॉरी यहाँ से तो पेज हो जाएगा। अब यहाँ से हम डुप्लीकेट करेंगे तो यहाँ डुप्लीकेट स्लाइड कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा तो ये स्लाइड देखिए डुप्लीकेट हो चुकी है, एक जैसी स्लाइड आ चुकी है। अब हम दूसरी स्लाइड का कलर चेंज करेंगे तो इसका बैकग्राउंड कलर हम चेंज कर देते हैं। तो बैकग्राउंड कलर हम इसका ले लेते हैं कोई दूसरा, ताकि ये चीज़ें समझ में आए आपके, ठीक है। अब देखिए हमारे पास दो स्लाइड हो चुकी हैं, पहली का बैकग्राउंड कलर कुछ और है और दूसरी का कुछ और है। ओके, अब अगर हम इसको शो करना चाहेंगे तो F5 हमें प्रेस करना पड़ेगा और जैसे ही F5 प्रेस करेंगे तो हमारी स्लाइड हमें शो हो रही है, नज़र आ रही है। अब जैसे क्लिक करते हैं तो अगली स्लाइड हमें नज़र आने लगी है, है ना। इस प्रकार से हमारी स्लाइड दोनों आपको दिख रही हैं। इनके ऑब्जेक्ट को भी एक बार हम सेट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है इंसर्ट, उसके बाद में इंसर्ट पे जाएंगे, यहाँ से हम जाएंगे मीडिया गैलरी और यहाँ से कुछ और लगा देते हैं। तो हमने यहाँ पर इसको लगा दिया है और इसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर इसको हमने सेट कर दिया है ताकि जब हम स्लाइड को चेंज करें तो ये आपको पता चले कि ये वही स्लाइड है या दूसरी स्लाइड है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कुछ भी यहाँ पर ऐड कर लेते हैं जो भी अच्छा लगता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारी स्लाइड बन चुकी है और ये दूसरी स्लाइड हमारी आ चुकी है, ठीक है। तो दोनों स्लाइड हमारी रेडी हैं बिल्कुल। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, आप देखेंगे इसके अलावा यहाँ पर जो आपके सिलेबस में दिया गया है resizing and scaling and object, हमने अभी आपको बता दिया कैसे आप रिसाइज करते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आपको समझा दी हैं। Creating and using master slide, कैसे आप मास्टर स्लाइड को बना सकते हैं और यूज कर सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसको आप समझ लेना। देखिए पहले तो बता दें मास्टर स्लाइड होता क्या है। कई बार क्या होता है जब आपने बहुत सारी स्लाइड बना ली होती हैं और इस स्लाइड में हमें क्या करना है, कोई हमें अपना एक लोगो लगाना है।
तो आ, वो लोगो हम क्या करेंगे, मान लिया हमने 50 स्लाइड बनाई है तो हमें अलग अलग वो 50 स्लाइड पर लोगो लगाना पड़ेगा, है ना। तो इससे क्या होगा, टाइम बहुत खर्च होगा आपका, समय बहुत बर्बाद होगा। ऐसे में क्या करना पड़ेगा, हमें मास्टर स्लाइड का यूज कर सकते हैं, या फिर हम चाहते हैं, जैसे हमने लिखा ये कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट, अब ये कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट हमें हर स्लाइड पर लिखना होगा, तभी तो लिख पाएंगे सभी पर। और जब हम एक जैसा ही टेक्स्ट हर स्लाइड पर लिखना चाहते हैं तो हम मास्टर स्लाइड में उसे लिख सकते हैं, ठीक है। आप अब ये समझ लीजिए ध्यान से कि अगर हम एक ही कंटेंट हर स्लाइड पर चाहते हैं तो हम मास्टर स्लाइड का यूज कर सकते हैं नॉर्मल सा, और बस एक बार आपको लिखना पड़ेगा, हर स्लाइड पर वो चीज़ आपको नज़र आएगी। अब कैसे यूज करते हैं वो चीज़ हम आपको बताते हैं। चलिए, तो यहाँ पर जैसे कि ये सन आप देख रहे हैं, हमने इसको हटा दिया है और यहाँ पर एक और स्लाइड हम डाल देते हैं, ठीक है। तो फिर से हम यहाँ जाएंगे स्लाइड पर, और स्लाइड पर जाने के बाद डुप्लीकेट कर देंगे और फिर से हम एक डुप्लीकेट कर देंगे। चलिए यहाँ पर इसका हम एक बार पहले कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमने कोई और कलर ले लिया है और यहाँ से भी कलर को हम बदल देते हैं, ठीक है। अब ये तीन चार स्लाइड हमारे सामने आ चुकी हैं। अभी क्या करना है, मुझे मास्टर स्लाइड आपको बतानी है कैसे यूज करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ जाना होगा इंसर्ट, सॉरी व्यू पे जाना होगा, और व्यू पे जाने के बाद में मास्टर स्लाइड आपको यहाँ पे मिलेगा। तो व्यू पर गए और यहाँ से मास्टर स्लाइड को हमने लिया, यहाँ पे क्लिक कर दिया। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये मास्टर स्लाइड आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये रहा आपका मास्टर स्लाइड। अब यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि मुझे यहाँ पर जो यहाँ पर इंसर्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पे जाता हूँ इंसर्ट पर, जो भी ऑब्जेक्ट आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो शेप्स पर जाने से पहले हमें मीडिया पे जाना है और मीडिया में हम गैलरी पे आ गए। अब यहाँ पर हम क्या करना चाहते हैं, मीन्स हमें कोई लोगो ही इंसर्ट करना है तो हम लोगो या जो भी ऑब्जेक्ट हम इंसर्ट करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट हमारा प्रत्येक स्लाइड पर जाए, तो प्रत्येक स्लाइड पर न डाल करके हम उसको मास्टर स्लाइड में डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हमें जाना होगा इन्वायरमेंट में और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, हमें ये सन उठा लेना है। अब इस सन को हम डालना चाहते हैं तो हमने इसको यहाँ पे ले लिया है। इसके बाद साइज कहाँ पे इसको रखेंगे वो चीज़ सेट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कहीं पर इनको हम रख देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैंने रख दिया है। अब इसके अलावा हमें क्या करना है, ये हमारा काम हो चुका है। अब हम फिर से व्यू पे जाएंगे और व्यू पे जाने के बाद में आपको यहाँ नॉर्मल व्यू कर देना है। बस जैसे ही नॉर्मल व्यू आप करेंगे आप देखेंगे कि आपका जो सन है वो आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसा कि आपने देखा आपका जो सन था वो आ चुका है, लेकिन इस ऑब्जेक्ट के नीचे चला गया है क्योंकि यहाँ पर हमारा ऊपर से ऑब्जेक्ट है। तो हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ एडजस्ट करने के लिए फिर से हमें वहीं जाना होगा। तो हम यहाँ पर व्यू पे जा कर के मास्टर स्लाइड पर जाएंगे और यहाँ से इस सन को थोड़ा सा सेट कर लेंगे, ठीक है। जहाँ पर भी इसको रखना चाहते हैं वहाँ पे आप रख सकते हैं। एंड उसके बाद नॉर्मल कर देंगे तो देखिए नॉर्मल हो गया है। इससे आपको हमें समझाना ये था कि जो भी बदलाव, यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, जो भी बदलाव हम मास्टर स्लाइड में करते हैं वो चेंजेज आपके प्रत्येक स्लाइड पर होते हैं। अगली स्लाइड पर अगर आप देखेंगे तो देखिए वहाँ पर भी सन आपको दिख रहा है, अगली पर जाएंगे तो वहाँ पर भी दिख रहा है, तो जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ पर आपको ये दिख रहा है। इसके अलावा एक और चीज़ हम आपको बताते हैं। चलिए मैं फिर से यहाँ पर मास्टर व्यू में जाता हूँ और यहाँ पर आप आ गए हैं मास्टर स्लाइड पर। ओके, अब यहाँ पर मान लिया कि हमें एक ऑब्जेक्ट इंसर्ट करना है या फिर हम चाहते हैं यहाँ से कुछ टेक्स्ट को इंसर्ट करना, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ से भी कोई टेक्स्ट आप ले सकते हैं। जैसे मैंने फॉन्ट वर्क लिया, ओके किया और यहाँ पे मैंने दो बार क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे लिखा मैंने डेली लाइव क्लास, ठीक है, एट आठ तीस पी एम। अब इसको लिखने के बाद में क्या किया मैंने, इस पर ऐसे करके बाहर क्लिक कर दिया तो ये लिख चुका है डेली लाइव क्लास आठ तीस पी एम। इसका साइज ऐसे करके थोड़ा सा इसको सेट कर लेते हैं, ठीक है, और इसको ऐसे करके थोड़ा सा कम कर लेते हैं। अब ये चीज़ हमें लिखना है तो मैंने यहाँ नीचे इसको कहीं पर रख दिया है, जहाँ पर भी आप चाहते हैं इसको रखना वहाँ पर रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको रख दिया है। अब आप एक बार चेक करेंगे, ठीक है, क्या होता है, तो यहाँ नॉर्मल पे आ जाएंगे। इसके बाद देखिएगा अब हर जगह आपको वही लिखा मिलेगा, डेली लाइव क्लास आठ तीस पी एम, ठीक है, ये चीज़ आपको लिखी मिली है। लेकिन इसके लिए बस वही है कि आपको स्पेस देखना पड़ेगा कि कहाँ पर हमारी स्लाइड में ब्लैंक स्पेस है जहाँ पर हम इसे सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इसके लिए स्पेस देखना पड़ेगा कि कहाँ पर सही से स्पेस आपको मिल जाएगा जहाँ पर आप ये चीज़ लगा पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम इसको थोड़ा सा छोटा करके यहाँ पर कहीं पर ऊपर सेट कर देते हैं। इसके बाद आप व्यू करेंगे, नॉर्मल करेंगे, तो अब देखो यहाँ पर हमें ये बराबर दिखेगा, ठीक है, ऊपर हमारा चला गया जो भी हमने लिखा था, और इस प्रकार से आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज का ये क्लास समझ में आया होगा और आपने पूरा मैनिपुलेटिंग स्लाइड समझ लिया होगा, कैसे इंसर्ट करते हैं टेबल, कैसे क्लिप आर्ट पिक्चर डालते हैं, insert and object, resizing, scaling और क्रिएटिंग यूजिंग मास्टर स्लाइड। अगर जिन बच्चों के अभी समझ में नहीं आया है, एक बार आप उसको दोबारा से रिपीट कर लेना, दोबारा से देख लेना, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और अगली क्लास में आपको बताएंगे प्रेजेंटेशन ऑफ स्लाइड, ओके। तो नेक्स्ट क्लास होगी फिर से यही समय आपका रहेगा आठ बजकर तीस मिनट पर, और तब तक आप सभी अपने मॉक टेस्ट करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.